Hello friends, welcome to Civil Thunder. आज हम पढ़ेंगे आपका जो TYPE OF RCC SECTION होता है वो कितने टाइप का होता है। तो आरसीसी मतलब आपका होता है रेनफोर्स्ड सीमेंट कंक्रीट। तो हम सीमेंट कंक्रीट में रेनफोर्समेंट क्यों प्रोवाइड करते हैं? क्योंकि हमारा जो सीमेंट है वो कंप्रेसिव स्ट्रेस तो अच्छे से ले सकता है, बट हमारा जो टेंसाइल स्ट्रेस है वो इतना अच्छे से नहीं ले सकता है। तो उसे काउंटर सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए हम हमारा जो कंक्रीट सेक्शन होता है उसका जो टेंशन पार्ट होता है उसमें हम रेनफोर्समेंट बार प्रोवाइड करते हैं। तो मैं आपको बैलेंस्ड, UNDER REINFORCED एंड जो OVER REINFORCED SECTION है उसके बारे में डिटेल्स में बताऊंगा। तो बैलेंस जो सेक्शन होता है और UNDER REINFORCED SECTION होता है वो हम कैसे निकालते हैं उसके बारे में भी मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। Let's start. तो balance section, under reinforced section and over reinforced section के जानने से पहले हमें जानना चाहिए आपका जो कंप्रेशन जोन जो है और जो टेंशन जोन है वो क्या है। हम सीमेंट कंक्रीट में रेनफोर्समेंट तो प्रोवाइड करते हैं, पर जानते हैं पहले हम टेंशन जोन में क्यों रेनफोर्समेंट बार प्रोवाइड करते हैं एंड हमारा कंप्रेशन जोन जो है वो क्या है। ये एक सपोज आपका सिंपल सपोर्टेड बीम है, अगर हम इसके बीच में लोड देते हैं तो क्या होता है, हमारा जो बीम है वो इस तरह से बेंट हो जाता है। तो बेंट हो जाने से क्या होता है, हमारा जो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, ये जो मिडिल वाला पार्ट है यहाँ पे आपका कंप्रेशन आता है। कंप्रेशन मतलब ये पार्ट जो है ये कंप्रेस्ड हो जाता है एंड जो नीचे वाला पार्ट है वो टेंशन हो जाता है, मतलब ये स्ट्रेस्ड हो जाता है। तो स्ट्रेच होने की वजह से यहाँ पर आपका क्रैक आता है। तो ये जो क्रैक आता है इसे प्रिवेंट करने के लिए हम टेंशन जोन पे आपका रेनफोर्समेंट बार प्रोवाइड करते हैं। मैं ये जो compression zone and tension zone के बारे में बता रहा हूँ ये सिंपल सपोर्टेड बीम के लिए ही एप्लीकेबल है। अगर हम यहाँ पे कैंटिलीवर बीम लेते हैं तो उसका जो अपर पार्ट है वो टेंशन पार्ट है एंड जो नीचे वाला पार्ट है वो कंप्रेशन पार्ट है। क्योंकि हम अगर कैंटिलीवर बीम का जो फ्री एंड है उसमें लोड देते हैं तो उसका जो अपर पार्ट होता है वो स्ट्रेच्ड हो जाता है एंड जो नीचे वाला पार्ट है वो कंप्रेस्ड हो जाता है। तो अब हम डिटेल्स में जानेंगे आपका जो balanced, under reinforced and over reinforced section क्या है। तो balanced, under reinforced and over reinforced section के बारे में जानने से पहले हमारा ये जो डायग्राम है एंड जो STRAIN VARIATION DIAGRAM है उसके बारे में हमें डिटेल में जानना चाहिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक बीम का क्रॉस सेक्शन यहाँ पे लिया हूँ। तो यहाँ पे ये हो गया आपका बीम का ब्रेथ एंड ये हो गया आपका बीम का डेप्थ। एंड ये जो तीनों सेक्शन है मैं इन तीनों में आपका ब्रेथ एंड डेप्थ सेम रखा हूँ। एंड ये जो पार्ट है आपका दिख रहा है यहाँ पे, ये आपका जो बीम का हम रेनफोर्समेंट लेते हैं उसका जो क्रॉस सेक्शन है, ये एक सिंगल रेनफोर्समेंट बीम है। एंड ये जो इसको हम Area of steel section भी बोल सकते हैं। यहाँ पे मैं लिखा हूँ आपका एक्चुअल एन ए। एक्चुअल एन ए का मतलब एक्चुअल NEUTRAL AXIS, एंड यहाँ पे मैं लिखा हूँ क्रिटिकल एन ए मतलब CRITICAL NEUTRAL AXIS। तो एक्चुअल एन ए मतलब एक्चुअल NEUTRAL AXIS क्या होता है? एक्चुअल NEUTRAL AXIS का मतलब हम ये भी बोल सकते हैं ये एक लाइन और प्लेन है जिसके ऊपर कोई भी टेंशन एंड कंप्रेशन नहीं आता है जब आपका बीम बेंट होता है। एंड आपका जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है, यहाँ पे CRITICAL NEUTRAL AXIS का मतलब यहाँ पे जो स्ट्रेस होता है स्टील पे एंड कंक्रीट पे वो सर्टन परमिसेबल वैल्यू से एक्सीड नहीं करता है। मतलब यह आपका ऑलरेडी I S 456 2000 कोड में दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं XU लिखा हूँ। XU का मतलब आपका depth of actual NEUTRAL AXIS। Depth मतलब आपका यहाँ पे जो बीम का टॉप एज होता है उसमें से जो डिस्टेंस होता है आपका NEUTRAL AXIS तक, उसे हम डेप्थ ऑफ NEUTRAL AXIS बोलेंगे। एंड यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे XU max लिखा है। XU max का मतलब आपका जो depth of CRITICAL NEUTRAL AXIS होता है उसे हम XU max बोलेंगे। तो XU हम कैसे निकालेंगे? XU हम 0.87 F Y A S T divided by 0.36 F C K B करके निकाल सकते हैं। ये फार्मूला कहाँ से आया इसके बारे में मैं एक डिटेल में वीडियो बना चुका हूँ, आप आई बटन क्लिक करके भी उसे देख सकते हैं। एंड यहाँ पे जो आपका XU max है, XU max का जो फार्मूला है I S 456 कोड पे एफ ई टू फिफ्टी के लिए हम zero point five three D use करते हैं and F E four one five के लिए हम zero point four eight D use करते हैं एंड एफ ई फाइव हंड्रेड के लिए हम zero point four six D use करते हैं। मतलब ये आपका जो स्टील ग्रेड है उस अकॉर्डिंग ये वेरी करता है। तो यहाँ पे हमारा जो स्ट्रेन डायग्राम है, यहाँ पर आपका ये जो 0.0035 लिखा है, 0.0035 का मतलब आपका जो मैक्सिमम STRAIN IN CONCRETE होता है उसे हम 0.0035 बोलते हैं। एंड हमारा यहाँ पे जो 0.002 प्लस 0.87 F Y divided by E S है, यहाँ पे ये जो फॉर्मूला है ये है आपका मैक्सिमम STRAIN IN STEEL का। तो यहाँ पे जो एफ वाई है, एफ वाई का मतलब आपका जो आपका ग्रेड ऑफ स्टील हम कंक्रीट बनाने में यूज करते हैं। एंड जो ई एस है, ई एस का मतलब आपका modulus of elasticity of steel, जो कि है हमारा two into ten to the power five newton पर एम एम स्क्वायर का। तो अब डिटेल्स में हम जानते हैं आपका जो BALANCE SECTION है वो क्या होता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो एक्चुअल NEUTRAL AXIS है एंड जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है वो एक ही लाइन पर लाई किया है। क्यों लाई किया है? क्योंकि हमारा जो एक्चुअल NEUTRAL AXIS है उसका जो डेप्थ है एंड जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है उसका जो डेप्थ है उसका जो वैल्यू आता है वो सेम आता है। सेम आने के वजह से यहाँ पर हमारा एक्चुअल NEUTRAL AXIS एंड जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है वो सेम लाइन पे लाया करते हैं। तो मैं आपको ऑलरेडी बोल चुका हूँ आप XU कैसे फाइंड करेंगे। XU हमारा जो फॉर्मूला है 0.87 F I A S T divided by 0.36 F C K B.
तो, तो एफ आई मतलब जो है आपका ग्रेड ऑफ स्टील है, एस टी का मतलब एरिया ऑफ स्टील है, एंड जो एफ सी है वो है characteristic strength of concrete. And ये जो आपका XU मतलब आपका जो डेप्थ होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपका जो अमाउंट ऑफ स्टील हम टेंशन में लेते हैं उसका अमाउंट से ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब तो ज़्यादा स्टील अगर हम यहाँ पे टेंशन जोन में लेते हैं तो आपका जो डेप्थ ऑफ XU होता है वो ज़्यादा होता है। अगर हम यहाँ पे कम अमाउंट का स्टील लेते हैं तो आपका जो XU का डेप्थ होता है वो कम होता है। मैं उसके बारे में भी आपको डिटेल्स में समझाऊंगा। तो बेसिकली यहाँ पे XU and XU max का जो वैल्यू है मतलब डेप्थ है वो सेम आने की वजह से BALANCE SECTION में आपका एक्चुअल NEUTRAL AXIS एंड जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है वो सेम लाइन पे यहाँ पे लाई किया हुआ है। तो BALANCE SECTION को हम इस तरह भी बोल सकते हैं, हम जो एक कंक्रीट सेक्शन होता है उसमें इतना अमाउंट का स्टील देते हैं, जब आपका जो कंक्रीट है वो फेल होता है उस टाइम पर आपका जो मैक्सिमम स्ट्रेन होता है वो होता है zero point zero zero three five and आपका जो स्टील होता है उसमें आपका मैक्सिमम स्ट्रेन होता है zero point zero zero two plus zero point eight seven F Y divided by E S. तो इनडायरेक्टली आपका जब फेल्योर होता है उस टाइम पर आपका जो कंक्रीट है एंड जो स्टील है उस टाइम दोनों पर साइमल्टेनियस फेल होता है, इसलिए ये हमें कोई भी वार्निंग नहीं देता है। तो हम BALANCE SECTION को इसीलिए कंस्ट्रक्शन सेक्टर में यूज नहीं करते हैं। तो नेक्स्ट अब हम UNDER REINFORCED SECTION के बारे में जानेंगे। तो UNDER REINFORCED SECTION क्या होता है? UNDER REINFORCED जो है नाम से ही पता चलता है, हमारा जो टेंशन पार्ट में जो स्टील हम यूज करेंगे उसका जो अमाउंट होता है वो लेस होता है। तो UNDER REINFORCED SECTION में मैं क्या किया हूँ, इसका जो सेक्शन है वहाँ पे जो ब्रेथ एंड डेप्थ है वो सिमिलर है आपका BALANCE SECTION की तरह, पर यहाँ पे मैं स्टील जो अमाउंट है उसे लेस कर दिया हूँ। तो आप यहाँ पे देखिए आपका जो ये एक्चुअल NEUTRAL AXIS है उसका जो डेप्थ है हम जब कैलकुलेट करेंगे depth of actual NEUTRAL AXIS तो उसका जो डेप्थ आएगा वो आपका जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है उसका जो डेप्थ है उससे से कम आएगा। तो इस वजह से आपका जो एक्चुअल NEUTRAL AXIS रहता है वो CRITICAL NEUTRAL AXIS के अपर में लाया करता है। अगर हम इसका स्ट्रेन डायग्राम भी ड्रॉ करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो आपका कंक्रीट का स्ट्रेन है वो तो zero point zero zero three five है, पर यहाँ पे आपका जो स्टील का स्ट्रेन है वो greater than zero point zero zero two plus zero point eight seven F Y divided by E S है। तो हम ये भी बोल सकते हैं, हम जो कंक्रीट सेक्शन है उतने इतना अमाउंट का स्टील प्रोवाइड करते हैं ताकि जो आपका कंक्रीट होता है फेलुअर के टाइम पे वो तो उसका जो मैक्सिमम स्ट्रेन होता है zero point zero zero three five होता है, पर आपका जो स्टील का मैक्सिमम स्ट्रेन होता है वो greater than zero point zero zero two plus zero point eight seven F I divided by E S होता है। तो इस वजह से हमारा जो स्टील है वो फास्ट यील्ड हो जाता है और जो कंक्रीट है वो फुली स्ट्रेस नहीं होता है। हम जनरली कंस्ट्रक्शन सेक्शन में UNDER REINFORCED SECTION को प्रीफर करते हैं क्योंकि ये फेल्योर होने से पहले हमें एक वार्निंग देता है।
स्टील हमारा जो है वो एक डक्टाइल मटेरियल है। डक्टाइल मटेरियल के वजह से ये हमें पहले वार्निंग देता है, पर हमारा जो कंक्रीट है वो तो हमारा ब्रिटल मटेरियल है, वो डायरेक्ट क्रश हो जाता है, इसलिए हम कंस्ट्रक्शन में आपका अंडर रेनफोर्स सेक्शन को यूज़ करते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे ओवर रेनफोर्स सेक्शन के बारे में। तो ओवर रेनफोर्स सेक्शन में क्या होता है, तो यहाँ पे आप देखिए आपका जो ब्रेथ है एंड डेप्थ है, मैं प्रीवियस सेक्शन के टाइप पे सेम लिया हूँ, पर यहाँ पे जो आपका अमाउंट ऑफ स्टील होता है मैं इसे ओवर रेनफोर्स कर दिया हूँ। तो ओवर रेनफोर्स करने के वजह से हमारा जो CRITICAL NEUTRAL AXIS होता है उसका तो डेप्थ जो है XU MAX है वो सेम रहता है, क्योंकि हमारा जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है उसका जो डेप्थ है ग्रेड ऑफ स्टील से डिपेंडेंट होता है। तो इस वजह से आपका जो BALANCE SECTION है, UNDER REINFORCED SECTION है, हमेशा आपका जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है वो एक लाइन पे आपका लाई कर रहा है, पर आपका जो एक्चुअल NEUTRAL AXIS है यहाँ पे एक्चुअल NEUTRAL AXIS को देखिए आप यहाँ पे अगर स्टील का क्वांटिटी ज़्यादा हो जाता है तो आपका जो NEUTRAL AXIS है, एक्चुअल NEUTRAL AXIS, उसका जो डेप्थ है यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा हो गया है, मतलब XU is greater than XU max। तो क्योंकि आपको मैं बोल चुका हूँ, आपको जब XU कैलकुलेट करते हैं, अगर आप ज़्यादा स्टील लेते हैं तो उसका जो डेप्थ है ज़्यादा आएगा, अगर आप लेस स्टील लेते हैं तो XU का वैल्यू आप लेस आएगा। तो आप बेसिकली ये भी बोल सकते हैं आपका जो अमाउंट ऑफ स्टील हम रेनफोर्स सेक्शन में प्रोवाइड करते हैं वो इतना अमाउंट का रहता है जो कि आपका फेल्योर टाइम पे आपका जो मैक्सिमम STRAIN IN CONCRETE होता है वो zero point zero zero three five होता है, पर आपका जो STRAIN IN STEEL होता है वो less than zero point zero zero two plus zero point eight seven F I divided by E S होता है। अगर हम स्ट्रेन डायग्राम भी ड्रॉ करते हैं उसे देख के भी आप पता सकते हैं आपका जो यहाँ पे स्टील का मैक्सिमम स्ट्रेन होता है वो यहाँ पे zero point zero zero two plus zero point eight seven F I S से कम होता है। तो इसलिए क्या होता है आपका, आपका कंक्रीट जो है वो क्रस्ट हो जाता है, पर आपका जो स्टील है वो फुल्ली स्ट्रेस्ड नहीं होता है। तो इस वजह से हम जो OVER REINFORCED SECTION है उसे कंस्ट्रक्शन में यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि ये हमें कुछ भी वार्निंग नहीं देता है, क्योंकि आपका जो कंक्रीट है ये एक ब्रिटल मटेरियल है। एंड और एक बात मैं बोलना चाहूँगा, आपका यहाँ पे जो balanced, under reinforced and over reinforced section है, आप उस तीन सेक्शन में आप देख सकते हैं आपका जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है वो सेम लाइन पे लाई किया है, पर आपका जो एक्चुअल NEUTRAL AXIS है यहाँ पे वेरी किया है एंड यहाँ पे भी वेरी किया है। क्यों वेरी किया है? आपका जो CRITICAL NEUTRAL AXIS है वो तो आपका ग्रेड ऑफ स्टील पे डिपेंडेंट है। तो यहाँ पे मैं तीन जगह पर आपका जो स्टील का ग्रेड है वो सेम रखा हूँ, पर आपका जो एक्चुअल NEUTRAL AXIS है वो वेरी करता है आपका अमाउंट ऑफ स्टील जो टेंशन में होता है उस, उस अकॉर्डिंग ये जो आपका एक्चुअल NEUTRAL AXIS है वो वेरी करता है। तो इस वजह से यहाँ पे मैं स्टील अमाउंट लेस कर दिया हूँ। तो स्टील अमाउंट लेस करने से मेरा यहाँ पे जो एक्चुअल NEUTRAL AXIS है वो उसका जो डेप्थ है वो लेस आया हुआ है, एंड यहाँ पे जो आपका मैं स्टील का अमाउंट ज़्यादा कर दिया हूँ, इसलिए आपका जो एक्चुअल NEUTRAL AXIS का डेप्थ है वो यहाँ पे ज़्यादा आया हुआ है। तो इसलिए XU is greater than XU max and under reinforced section में आपका XU is less than XU max। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला, please like and share this video and subscribe my channel the Civil Thunder.